Hello everyone, welcome to my channel logic Pathshala. Start करते हैं geography की एक और वीडियो जिसमें आज हम पढ़ते हैं नदियों के किनारे बसे भारत के प्रमुख शहर। तो नदी वाले टॉपिक के बाद ये टॉपिक गलती से छूट गया था, तो इसको हम आज पढ़ लेते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है because यहाँ से क्वेश्चंस पूछा जाता है कि भाई आपको शहर का नाम दे दिया जाएगा और आपसे नदी का नाम पूछा जाएगा, ठीक है। तो कि ये शहर जो है वो कौन सी नदी के किनारे पर बसा हुआ है। तो काफ़ी बार हमसे क्या होता है कि हम छोटी मोटी चीज़ों पे ध्यान नहीं देते, हम मेन मेन नदियाँ तो पढ़ लेते हैं लेकिन उन नदियों के किनारे जो शहर बसे हैं उनको हम ध्यान से, उनको पे हम ध्यान नहीं देते, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी चीज़ें क्या हो जाती हैं, छूट जाती हैं। तो बिल्कुल आपको कोई चीज़ नहीं छोड़नी है, एग्जाम के पर्पज़ से सभी इंपॉर्टेंट है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जाइए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन पे भी क्लिक करिए, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो श्रीनगर, श्रीनगर जब हमने झेलम नदी तंत्र पढ़ा था, जब हमने झेलम नदियों की सिंधु नदी तंत्र पढ़ा था, तब हमने पढ़ा था कि भाई जो श्रीनगर है वो झेलम नदी के किनारे पर बसा हुआ है। तो क्वेश्चन बन जाएगा कि भाई जो श्रीनगर है निम्न में से किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो ऑप्शन में आपको झेलम मिलेगा तो आपको झेलम लगाना है। तो फिर जल्दी से हम शहर और उनकी नदी के नाम डायरेक्ट ऐसे पढ़ते जाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट हमने कर लिया कि श्रीनगर जो है वो झेलम नदी के किनारे बसा है। लेह की अगर बात करें तो लेह जो है वो सिंधु नदी के किनारे बसा है। गिलगिट एक शहर का नाम है, ठीक है, और गिलगिट एक नदी भी है, तो गिलगिट नदी के किनारे ही गिलगिट शहर बसा है। चंबा रावी नदी के किनारे है, मंडी ब्यास नदी के किनारे है, नैना देवी सतलज, फिरोजपुर सतलज और नी, इसके नीचे लिखा है गाजियाबाद, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है गाजियाबाद, गाजियाबाद हिंडन नदी के किनारे बसा है। और बद्रीनाथ की बात करें तो अलकनंदा के किनारे पर है। बक्सर, बलिया, पटना, मुंगेर और भागलपुर, ये सभी की सभी जो है वो गंगा नदी के किनारे बसी हैं। तो हम जब क्या करते हैं, देखिए गंगा कहाँ से निकल रही है, कौन-कौन सी नदियाँ जुड़ रही हैं, बस इतना पढ़ लेते हैं और ये टॉपिक हमसे छूट जाता है। तो किसी भी टॉपिक को छोड़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो याद करिए बक्सर, बलिया, पटना, मुंगेर, भागलपुर, ये सभी गंगा नदी के किनारे बसी हैं। और दिल्ली, मथुरा, आगरा, ये है यमुना नदी। तो यमुना तो हम जानते ही हैं भाई, दिल्ली यमुना, दिल्ली नदी यमुना, मथुरा यमुना, आगरा यमुना, ठीक है। उसके बाद है कोटा। कोटा जो है वो चंबल नदी के किनारे पर शहर बसा हुआ है, ओके। आगे बात करते हैं तो उत्तरकाशी इधर इधर लिखा है, देखिए उत्तरकाशी जो भागीरथी की नदी के किनारे पर है। टिहरी की बात करें तो भागीरथी एवं भिलांगना दोनों नदी के किनारे पर है। देवप्रयाग भागीरथी और अलकनंदा का संगम ही देवप्रयाग कहलाता है, ठीक है। देवप्रयाग जगह का नाम है जहाँ पर भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी जो है वो आपस में आकर मिलती हैं, ओके।
इसी प्रकार से रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी और अलकनंदा नदी मिलती हैं, कर्णप्रयाग में पिंडार और अलकनंदा नदी और विष्णु प्रयाग धौलीगंगा एवं अलकनंदा। तो ये जो प्रयाग प्रयाग है ना, इनको अच्छे से ध्यान रखिए कि क्योंकि ये संगम कहलाए जाते हैं, यहाँ पर दो नदियों का संगम होता है। ओके, इसी प्रकार से मुरादाबाद, बरेली दोनों के दोनों रामगंगा नदी के किनारे पर बसी हैं। आगे बात करें तो रावत भाटा चंबल नदी के किनारे पर, उज्जैन काफ़ी फेमस है, उज्जैन पूछा भी गया हुआ है। शिप्रा नदी के जो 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 बिल्कुल फेमस फेमस है ना, उन्हें ज़रूर ध्यान रखिए। सांची और विदिशा दोनों बेतवा नदी के किनारे हैं। गया फल्गु नदी, हाजीपुर गंडक, कोलकाता हुगली। हुगली किसका नाम है? हुगली जो है वो गंगा का ही नाम है, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। हावड़ा भी हुगली नदी, तिलैया और मैथन बराकर, ये कि ये दोनों को उतना ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं हुए हैं, तो आपसे ज़्यादा ये पूछे भी नहीं जाएंगे। और उसके बाद अगर हम इधर की ही बात करें तो सिंदरी दामोदर नदी जमशेदपुर, ये काफ़ी पूछा गया है और ये स्वर्ण रेखा नदी के किनारे पर बसा हुआ है, तो इसे ध्यान रखिएगा। डिब्रूगढ़ और माजुली, माजुली तो एक द्वीप भी है जो ब्रह्मपुत्र पर है, सबसे बड़ा नदी द्वीप, तो इसे ध्यान रखिएगा। गुवाहाटी और धुबरी, ये सभी के सभी जो हैं वो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे पर बसी हैं। इधर की बात करें तो हमने रामगंगा तक पढ़ लिया था। फैज़ाबाद जो है वो घाघरा नदी, जौनपुर, लखनऊ, ये दोनों के दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, गोमती नदी के किनारे बसी हैं। श्रावस्ती, गोरखपुर और अयोध्या, याद रखिएगा श्रावस्ती और गोरखपुर दोनों राप्ती नदी और अयोध्या ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी पूछा गया है कि भाई अयोध्या जो है वो किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है, तो ध्यान रखिएगा सरयू नदी के किनारे पर, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट चीज़ें आपको बताई जा रही हैं, तो इनको बिल्कुल स्किप मत करिए। उसी तरीके से आगे बात करते हैं तो हरिद्वार, कन्नौज, कानपुर, इलाहाबाद, वाराणसी, ये सभी के सभी भी गंगा नदी के किनारे, और ये पांचों इम्पॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इलाहाबाद जिसका नाम अब प्रयागराज हो गया है, तो आप इलाहाबाद के नाम से भी याद रख लीजिए, प्रयागराज के नाम से भी याद रख लीजिए। और यहाँ पर गंगा और यमुना इनका संगम भी होता है, तो इसे भी ध्यान रखना है। और कानपुर, कन्नौज, हरिद्वार, वाराणसी काफ़ी फेमस है, सभी के सभी गंगा नदी के किनारे बसे शहर हैं। मानस, मानस नदी के किनारे पर बसा है। और देखिए इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट बस एक कटक है जो महानदी के किनारे पर है, ये तो इम्पोर्टेंट नहीं है। संबलपुर, कोरबा, आइजोल इतने नहीं इंपॉर्टेंट है, अगर आपसे नहीं याद हो पा रहे सारे तो टेंशन की बात नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ें मत छोड़िए, ठीक है। तो मैं आपको इंपॉर्टेंट भी बता रही हूँ साथ साथ में जो एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं। आगे बात करते हैं तो गांधीनगर और अहमदाबाद ये दोनों इंपॉर्टेंट है, साबरमती नदी के किनारे पर बसी हैं। जबलपुर नर्मदा नदी, होशंगाबाद नर्मदा, भरूच नर्मदा, सूरत ये इंपॉर्टेंट है कि भाई सूरत कौन सी नदी, तापी भी हो सकता है और ताप्ती भी कहते हैं हम उसे, ठीक है।
नासिक जो है वो गोदावरी नदी के किनारे बसा हुआ है और ये पंढरपुर, नांदेड़ ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। हैदराबाद जो है वो मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है, इसे ध्यान रखिए हैदराबाद को, ठीक है। आगे इधर बात करें तो विजयवाड़ा कृष्णा नदी, पणजी मांडवी नदी, और इसमें से देखिए कारवाड़, श्रीरंगपट्टनम ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप इसमें से इधर की कोई भी अगर नहीं हो पा रहे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस एक बार पढ़ लीजिए, अगर नहीं याद हो रहे तो नो टेंशन, ठीक है। ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इधर के आपको गांधीनगर, अहमदाबाद, सूरत, हैदराबाद ये सारे के सारे याद होने बहुत ज़रूरी है। और हम थोड़े से बात करते हैं तो कुर्नूल, कुर्नूल याद रखिए तुंगभद्रा, ये इंपॉर्टेंट है। नेल्लोर, पेनरू और मदुरई, वेगाई और रामनाथपुरम, ये याद रखिए। रामनाथपुरम कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? वेगाई नदी के किनारे। और ये वाली बात इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिए कि तेरे, तेरेखोल नदी गोवा एवं महाराष्ट्र की सीमा बनाती है। तो बस इस चीज़ को ध्यान रखना है कि तेरेखोल नदी जो है वो गोवा और महाराष्ट्र की सीमा बनाती है, ठीक है। तो ये थी हमारी जो इम्पॉर्टेंट नदी हैं कि इम्पॉर्टेंट नदियों के किनारे जो जो शहर बसे हैं, ये हमने इस वीडियो में देखा। अगली वीडियो में एक नया टॉपिक करेंगे स्टार्ट, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.